नमस्ते, welcome to sangita fashion. ये जो ब्लाउज़ देख रहे हैं आप, उसकी आज हम ब्लाउज़ डिज़ाइन बनाएंगे। और ये जो ब्लाउज़ की साड़ी है, ये पूरी साड़ी मेरे अनबॉक्सिंग चैनल पे है। अगर आपको ये साड़ी पसंद आ रही हो तो मैं उसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ, आप ज़रूर वो साड़ी देख लेना। इसकी प्राइस या फिर इसका लुक कैसा है, सभी मेरे अनबॉक्सिंग चैनल पे है। अब हम इस ये जो ब्लाउज़ है इसकी ब्लाउज़ डिज़ाइन बनाते हैं। अब ब्लाउज़ डिज़ाइन बनाने के लिए मैंने मेजरमेंट थर्टी सेवन इंच की चेस्ट का लिया है और फिर ये हाइट साढ़े तेरह की है। साढ़े तेरह की हाइट के बाद जो आर्म होल है वो सिक्स इंच का है और जो शोल्डर है वो भी सिक्स इंच का है। अब हम इसके गले का आकार ड्रॉ करेंगे। तो गले का आकार ड्रॉ करने के लिए मैंने तीन इंच की ये शोल्डर पट्टी ली हुई है और शोल्डर पट्टी के बाद नीचे की जो गला पट्टी है ये उसको मैंने साढ़े तीन इंच का रखा हुआ है। साढ़े तीन इंच की गला पट्टी को ढाई इंच के गला का स्क्वायर बनाकर उसमें मैं गले का आकार ड्रॉ कर रही हूँ। ये ढाई इंच का स्क्वायर है। और फिर यहाँ से ये हम बड़ा गोल गले का आकार ड्रॉ करेंगे। तो बड़ा आकार ड्रॉ करने के लिए आप, आप ढाई इंच से रेशे से थोड़ा साइड में लो तो भी ये गले का आकार और अच्छा बड़ा बन जाता है। अब यहाँ पे मैं कस्टमर के या नीड के हिसाब से गले का आकार बना रही हूँ या फिर गले की डिज़ाइन भी उन्हीं के नीड के हिसाब से बना रही हूँ। उनको जिस टाइप चाहिए मैं उसी टाइप बना रही हूँ। अब पिंस को निकाल कर नीचे के साइड अस्तर का कपड़ा, ऊपर के साइड फैब्रिक एक रख कर इस तरह से उसको पिन से पैक कर रही हूँ। और फिर पिन से पैक करने के बाद अब यहाँ पे उसको सिलेंगे। तो यहाँ पे मैं पेपर पट्टी का इस्तेमाल नहीं करती हूँ। तो पेपर पट्टी का अगर इस्तेमाल ना किया हो तो गले का आकार के लिए बहुत अच्छी तरह से जहाँ से सल ना आए या फिर खींचे नहीं कहीं से, इस टाइप में ये गले का आकार निकाल रही हूँ। फिर नीचे के साइड भी कमर पट्टी का आकार देकर ये इस तरह से ये छोटे-छोटे कट्स दे रही हूँ। कट्स की वजह से हम जब इस आकार को पलटी करते हैं तो पलटी करने के बाद हमारा जो आकार है उसी गोलाई में आ जाता है जिसमें हमने लिया था। अब ये गोल गले का आकार अब रेडी हुआ। यहाँ से गोल गले के आकार के बाद हम बाहर की साइड से भी ये टिप लगाएंगे। बाहर की साइड से टिप लगाने की वजह से ये हम जब ब्लाउज सिलेंगे तो उसमें हमें ये आसानी होगी। और ये नीचे की कमर पट्टी के ऊपर भी इसी तरह से टिप लगाएंगे। इस तरह से काम करने से हमारा काम भी जल्दी हो जाता है और आसान बन जाता है और ब्लाउज़ भी फिनिशिंग में बहुत खूबसूरत दिख जाता है। अब यहाँ से नीचे के साइड शोल्डर के बीचों बीच तीन या चार इंच का ये टक्स ले रही हूँ।
तो ये टक्स लेने के बाद आज यहाँ पे ये मैं पट्टी लेस जो आती है, यहाँ पे आप गोल्डन का इस्तेमाल कर सकते हैं, यहाँ पे आप सिल्वर पट्टी का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन जो इसकी साड़ी है, इसके ऊपर जो लेस आई हुई है वो गोल्डन कलर की है। तो मैंने कस्टमर
डिमांड के हिसाब से गोल्डन पट्टी ली हुई है। तो गोल्डन पट्टी के ऊपर अब हम डबल टिप लगाएँगे। डबल टिप लगाने से ये जो पट्टी है, ये पूरी तरह से जिस आकार में है, उस आकार में ये आ जाती है। अब यहाँ से मैंने साड़ियों की ढाई इंच की, ये साड़ियों की दो पट्टियाँ निकाली हुई है। तो जितनी हमारी साड़ी है, उतनी पट्टियाँ ये है। और उसको और मैं यहाँ से इस तरह से फोल्ड लेकर उसके ऊपर हमारी जो पाँच नंबर की टिप आती है, वो वो पाँच नंबर की टिप लगाएँगे तो ये ये फास्ट काम भी हो जाएगा और हमारे लिए आसान भी हो जाएगा। तो उस हिसाब से मैंने ये पाँच नंबर की टिप के साथ ये इस तरह से फोल्ड करके उसके ऊपर टिप लगाई। यहाँ पे आप इसको पलटी भी कर सकते हैं और बिना पलटी करके इस तरह से आप फोल्ड भी बना सकते हैं। यहाँ पे जब जाली की, कोई भी जाली की साड़ी हो तो उसके धागे नहीं निकलते और अगर कई और फैब्रिक की साड़ियाँ हो तो उसके धागे निकल जाते हैं। तो अगर जाली की साड़ी हो तो आप उसको पलटी ना करें तो भी ये उसको इस डिज़ाइन में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। अब यहाँ से मैंने आधा आधा इंच के अंतर पर इस तरह से फोल्ड लिए हुए हैं। इन फोल्ड के साथ हम बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत डिज़ाइन बनाएँगे। तो अब हम ये फोल्ड पूरी ब्लाउज़ की जो डिज़ाइन है हमारी उसमें इस्तेमाल करेंगे। तो आपको अगर ये फोल्ड एक हाथ से बनाना आए तो आप एक हाथ से बनाएँ, ना, नहीं तो आप दो हाथ से बनाएँ तो फोल्ड फिनिशिंग में आ जाते हैं। वो छोटे बड़े नहीं होते हैं, उस टाइप आप बहुत खूबसूरत लगा सकते हैं। अब यहाँ से मैंने यहाँ पे एक पट्टी का अंतर रखा हुआ है, जो हमारे लेस है वहाँ पे भी अंदर पट्टी का आकार आएगा तो वहाँ से दो लेस और पट्टी ये दोनों चाहिए तो उस हिसाब से मैं अंतर रख रही हूँ। तो यहाँ से एक इंच के अंतर पर आप लगा सकते हैं। तो ये पट्टी और जो फ्रिल की है वो आसानी से आ जाएगी। अब यहाँ पे ये मैं लेस लगा रही हूँ। तो लेस लगाने से आप देखिए इस तरह से मैं ये लेस को सेट कर रही हूँ। जहाँ पे हमारे, हमने फ्रिल लगाई है उसी साइड से इस तरह से पहले टिप लगा लेनी है, फिर उसके बाद यहाँ से डबल टिप लगानी है। तो हमारा जो दोनों लेस के मध्य का अंतर था वो इस प्रकार से आ जाएगा। तो आप इस तरह से एक इंच के अंतर पर ये लेस लगा सकते हैं। अब हमारी ये ब्लाउज़ डिज़ाइन पूरी हो गई। अब हम इसके लिए लटकन डिज़ाइन बनाएँगे। तो लटकन डिज़ाइन बनाने के लिए इस तरह से आप आकार ले सकते हैं। फिर उसको कट करके एक साइड से इस तरह से उसको टिप लगा लेना है। टिप दोनों को लगाकर उसको छोटे-छोटे कट्स देना है। कट्स देने की वजह से ये इसको हम आसानी से पलटी करके उसके ऊपर टिप लगा सकते हैं। अब हम ये उसके ऊपर प्रेस टिप लगाएंगे। प्रेस टिप लगाने के बाद इस तरह से ये जो हमने लेस लगाई थी तो वो लेस भी और ये जो हमने यहाँ पे फ्रिल की डिज़ाइन बनाई थी तो बची हुई फ्रिल की डिज़ाइन को हम यहाँ पे लटकन में इस्तेमाल कर रहे हैं। तो आप जब भी कोई डिज़ाइन बनाए या तो उसके साथ मैच होता हुआ अगर लटकन डिज़ाइन बनाएंगे तो वो वो ब्लाउज़ बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत दिख जाता है। अब यहाँ से इस तरह से मैं लटकन बना रही हूँ। अब यहाँ पे डबल टिप लगाने के बाद ये हमारा एक साइड का काम कंप्लीट हुआ। अब यहाँ से उसी टाइप में ये देखिए इस तरह से ये टिप लगा रही हूँ और फिर ये दोनों टिप लगाकर ये लटकन के लिए हमारा आकार तैयार हो गया। अब हम लटकन डिज़ाइन बनाने के लिए बीचों बीच इस तरह से नॉट रखकर उसके ऊपर टिप लगा लेनी है। तो ये टिप लगाने से हमारा जो लटकन है वो बहुत आसानी से और खूबसूरत बन जाता है। देखिए इस तरह से कितना खूबसूरत ये लटकन बने हुए हैं। अब इसके बाद हम ये उसको ब्लाउज़ के ऊपर अटैच करेंगे। तो ब्लाउज़ के ऊपर इस तरह से थोड़ा सा ऊपर की साइड से अंतर रखकर आप टक कर सकते हैं। फिर इसके बाद अगर आपको ऐसे ही कई और डिज़ाइंस देखनी है तो मेरे चैनल पे बहुत सारे डिज़ाइंस है ये जो आपको पसंद आएगी। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक शेयर करना और ऐसे ही देखते रहना। Thanks for.